तो आज के इस वीडियो में हम solo leveling manhwa को चैप्टर सिक्स से कवर करना शुरू करेंगे। अगर आपने बाकी चैप्टर्स की Explanation नहीं देखी तो वीडियो का लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो देखने से आप अच्छे से स्टोरी लाइन को समझ सकते हैं। तो बिना देरी करे बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। हम देखते हैं सुओ उन सभी गॉब्लिन्स की शैडो को एक्सट्रैक्ट करता है, पर उन गॉब्लिन्स के शैडो सोल्जर सुओ को कुछ खास पसंद नहीं आते। शैडो एक्सट्रैक्शन का इस्तेमाल करने के बाद ये गॉब्लिन्स अपनी एक्चुअल साइज से काफी छोटे हो चुके हैं। इसके अलावा सुओ इन गॉब्लिन्स को सिर्फ एक दिन के लिए ही रख सकता है, अगले दिन ये गॉब्लिन्स गायब हो जाएंगे। ऐसा इसलिए है क्योंकि सुओ के पास इतनी इंटेलिजेंस नहीं है, क्योंकि उसने अपनी सभी स्टेट पॉइंट को अपनी स्ट्रेंथ में लगा लिया है और ज्यादा से ज्यादा शैडोज को एक्सट्रैक्ट करने के लिए उसके पास इंटेलिजेंस का होना जरूरी है। फिर सुओ शैडो डंजन की का इस्तेमाल करके वापस हॉस्पिटल आ जाता है। फिर बीरू सुओ को बताना शुरू करता है कि उनके पास तीन मिशन है। पहले मिशन में उनको अर्थ को बचाना है इटारिम से और इसके लिए उनको स्ट्रॉन्ग बनना होगा। और वे लोग स्ट्रॉन्ग कैसे बनेंगे? ऑब्वियसली डंजन में जाके। डंजन में जाकर वो लोग जितने मॉन्स्टर्स को मारेंगे उतने ही वो लोग स्ट्रॉन्ग होंगे। दूसरे में उनको चाहिन को ढूंढना है और बीरू के हिसाब से वो लोग चाहिन का पता लगा पाएंगे ईटा रिम्स को हराकर। और आखिरी तीसरा मिशन जिसमें बीरू को अपनी पावर को वापस हासिल करना होगा। और अपनी पावर्स बीरू कैसे हासिल करेगा? सभी मिस्टिकल क्रिएचर्स को मारकर उनकी मैजिक पावर हासिल करके। और इसके लिए भी उनको डंजन जाना पड़ेगा। और फिर बीरू और सो आ जाते हैं हंटर एसोसिएशन पर, जहां पर वो लोग हंटर क्वालिफिकेशन देते हैं। वहां पर उनको पता चलता है जो सो की मैजिक पावर है वो 46% है, तो इसलिए वो एक ई रैंक का हंटर बना है। लेकिन सो को पता है कि उसकी मैजिक पावर बढ़ेगी जैसे जैसे वो लेवल अप करेगा। फिर सो बताता है कि उसने सुना है कि डंजन के अंदर बहुत कम ई और एफ रैंक के हंटर भेजे जाते हैं, यानी कि इस वर्ल्ड में ई रैंक के हंटर से भी कमजोर एफ रैंक के हंटर्स बन चुके हैं। इसके अलावा सो ये भी बताता है कि डंजन के कामों को अच्छे से करने के लिए उसके अंदर तीन टीम को भेजा जाता है। पहली स्ट्राइक स्क्वाड जो डंजन के अंदर जाकर हमला करती है, दूसरा हाउलिंग स्क्वाड जो सभी मरे हुए मॉन्स्टर्स की बॉडी कलेक्ट करती है, और वे लोग ऐसा इसलिए करते हैं ताकि वो मरे हुए मॉन्स्टर्स की बॉडी से हंटर्स के लिए वेपन्स बना पाए। और आखिर में आती है माइनिंग स्क्वाड जो डंजन से रिसोर्सेज को इकट्ठा करती है। तो हाँ, ये टीम सो के लिए बढ़िया है और सो इस टीम को ज्वाइन कर लेता है। और वहां पर सो की मुलाकात उसके ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर से होती है जो कि उसी की यूनिवर्सिटी का आर्ट असिस्टेंट है और इसका नाम है लिम डॉक्यून, जो कि एक ई रैंक का हंटर है। माइनिंग के समय डॉक्यून सुओ से माफी मांगता है, इसलिए जब यूनिवर्सिटी पर मिस्टबर्न मॉन्स्टर्स का हमला हुआ था तो पूरी यूनिवर्सिटी में डॉक्यून ही बचा था जो कि एक अवेकनर है, और एक अवेकनर होने के बावजूद डॉक्यून वहां से भाग गया। फिर सो डॉक्यून को समझाता है let's chill यार, मैं भी वहां से भाग गया था। इसके अलावा एसोसिएशन भी ऐसी सिचुएशन में हम ई रैंक वालों को भागने के लिए ही कहती है, लेकिन डॉक्यून को सो पर कुछ शक होता है क्योंकि उसने यूनिवर्सिटी के अंदर देखा था सोक्यून उस मिस्टबर्न मॉन्स्टर से फाइट कर रहा था और वो यहाँ पर इस समय ऐसा उसको झूठ क्यों बोल रहा है। और जब डॉक्यून के पीछे बीरू आता है तो डॉक्यून बीरू को देख लेता है और जैसे ही डॉक्यून बीरू को देखता है तो वह वहां पर चिल्ला पड़ता है, यहाँ पर एक मॉन्स्टर आया है। फिर सो डॉक्यून को समझाता है कि वो एक समनर है और ये मॉन्स्टर उसी का समन किया हुआ मॉन्स्टर है। सो की बात समझने के बाद डॉक्यून भी बताता है कि उसके पास तेज भागने की एबिलिटी है और सो गलती से उससे कह देता है तभी तुम वहाँ पर इतने तेज भागे थे। और ये सुनने के बाद डॉक्यून को काफी बुरा लगता है और आप डॉक्यून को देख ही सकते हो। अब यहाँ से सीन शिफ्ट होता है और हम उस डंजन के अंदर जा रहे हंटर्स को देखते हैं, जिनका सामना पहले मैजिक हाउंड से हुआ था और उन लोगों ने काफी आसानी से उनको हरा दिया है। तभी एक हंटर को वहाँ पर एक सीक्रेट जगह मिलती है और जब वे लोग उस जगह पे जाते हैं तो वहाँ पर उनको कुछ बने हुए स्ट्रक्चर्स दिखते हैं और उस जगह के बीचों बीच गड़ी थी एक स्वॉर्ड। उस स्वॉर्ड को देखकर एक हंटर उसे निकालने की कोशिश करता है, लेकिन बाकी के हंटर्स उसको मना करते हैं, ये कोई ट्रैप भी हो सकता है। और जैसे ही वो हंटर उस स्वॉर्ड को निकाल लेता है तो वो महसूस करता है कि वो किसी बीस्ट के मुंह में है और वो बीस्ट उसको खा जाता है। और उस हंटर की जो ऑरा थी वो बिल्कुल ही बदल गई थी। जब एक हंटर उसको देखने के लिए जाता है तभी वह उस हंटर की गर्दन उड़ा देता है और गुस्से में वहां के बचे सभी हंटर से कहता है, आखिर किसकी हिम्मत हुई Fang Monarch की स्वॉर्ड को छूने की। इसी के साथ हम देख पाते हैं उस हंटर का चेहरा एक बीस्ट जैसा लग रहा है। उसके बाद वे वहां के सभी हंटर्स को एक एक करके मार देता है। दूसरी तरफ माइनिंग स्क्वाड में सो अपने शैडो गॉब्लिन से माइनिंग करवा रहा होता है। ये देख के डॉकिन पूरा शॉक्ड था। बीरू को मिलाकर सो के पास टोटल चार मॉन्स्टर्स है, लेकिन किसी नॉर्मल समनर के लिए भी चार मॉन्स्टर्स को समन करना मुश्किल है। वह केवल मुश्किल से दो ही मॉन्स्टर्स को समन कर पाता है और यहीं पे तो सो ने चार मॉन्स्टर्स को समन कर रखा है। उसके बाद सो वहां पर पड़े माना क्रिस्टल्स की पावर को कंज्यूम करने के लिए बोलता है, अपनी पावर रिकवर करने के लिए। बेसिकली उसको मैजिक को कंज्यूम करना ही है ना, ये तो बीरू माना क्रिस्टल्स की पावर को कंज्यूम करके कर ही सकता है ना। तो हाँ, हमारा बीरू वहां पर पड़े छोटे मोटे क्रिस्टल्स को खाना शुरू कर देता है। तभी ही बीरू को एक मोनार्च की ऑरा प्रेजेंस होती है। जब वहां के माइनिंग हंटर्स गुफा के अंदर देखते हैं तो उस गुफा के बाहर आते हैं तीन मैजिकल हाउंड्स। वे आते ही सभी हंटर्स पर हमला करना शुरू कर देते हैं, लेकिन सो सही समय पर वहां के हंटर्स को बचाकर उन सभी को यहाँ से भागने के लिए कहता है। लेकिन डॉक्यून नहीं भागता, वो यहीं पर रहकर सो की मदद करना चाहता है। फिर सो अपनी इन्वेंट्री देखता है जिसमें गॉब्लिन्स के कई सारे वेपन्स मौजूद होते हैं और एक वेपन निकालकर सो तैयार हो जाता है उन मैजिकल हाउंड से फाइट करने के लिए। फिर सो एक हाउंड को मारकर फटाफट उसकी शैडो को एक्सट्रैक्ट करता है। फिर उसके सामने आते हुए दो हाउंड्स में से वो एक को मार देता है और दूसरे वाले को मार देता है उसका शैडो हाउंड। जब सो दूसरे हाउंड को भी मारकर उसकी शैडो को एक्सट्रैक्ट करता है तो वहां पर उसके तीन में से दो शैडो गॉब्लिन्स गायब हो जाते हैं। सो एक वक्त में सिर्फ तीन ही शैडोज को रख सकता है। वहां पर वो तीसरा वाला शैडो गॉब्लिन भी उदास था। सो तीसरे वाले हाउंड को भी मारकर उसकी शैडो को एक्सट्रैक्ट कर लेता है और जब सो तीसरे वाले गॉब्लिन की भी शैडो एक्सट्रैक्ट कर लेता है तो उसके पास एक भी शैडो गॉब्लिन नहीं बचता। बचते हैं तो सिर्फ तीन शैडो हाउंड्स। फिर डॉक्यून सो से कहता है कि तुम झूठ बोल रहे हो कि तुम एक ई रैंक के हंटर हो, एक ई रैंक का हंटर ये सब कर ही नहीं सकता जो तुमने अभी किया। सो भी लाइक उसको समझाने की कोशिश कर रहा होता है कि वो एक ई रैंक हंटर ही है। तभी ही सिस्टम आकर सो को एक इमरजेंसी क्वेस्ट देता है जहां पर उसको अपने से ताकतवर अपोनेंट को हराकर खुद को सेव करना होगा। फिर हम देखते हैं वहां पर वही हंटर अपीयर होता है जिसके हाथ में Fang Monarch की स्वॉर्ड है। डॉक्यून गुस्से में उस हंटर से पूछता है, यहाँ पर इतना कुछ हो गया और तुम हंटर्स आखिर थे कहाँ पे? तभी एकदम से वो हंटर डॉक्यून पर अपनी स्वॉर्ड से हमला करने वाला था, लेकिन सो ने सही समय पर डॉक्यून को बचा लिया। ये देखकर सो को भी यकीन नहीं हो रहा था कि एक और हंटर को मॉन्स्टर ने पोसेस कर लिया है। साथ ही में सो देखता है उस हंटर के ऊपर उसका रेड कलर का नेम आ रहा है। इसका मतलब है ये हंटर उसी सी रैंक के मिस्ट बन मॉन्स्टर के जितना ताकतवर है जिसने सो के ऊपर अपनी स्वॉर्ड से हमला किया था।
फिर सुओ बीरू से पूछता है कि ये बंदा सच में एक मोनार्च है। बीरू बताता है नहीं, इस हंटर के पास मोनार्च की पावर नहीं है, सिर्फ उसकी ऑरा है। फिर सुओ अपनी डंजन इन्वेंटरी से गॉब्लिन्स के सभी वेपन्स को निकाल लेता है और जब सुओ की शैडो हाउंड्स उस हंटर से निपट रहे थे, फिर सुओ अपनी स्किल रूरल अथॉरिटी को एक्टिवेट करके तैयार हो जाता है उस हंटर पर दूर से हमला करने के लिए। फिर बीरू सुओ को बताता है जो मोनार्च की ऑरा है वो स्वॉर्ड के अंदर है और वही इस हंटर को पोसेस करके रखी है। तभी वो मरे हुए शैडो हाउंड्स जिंदा हो जाते हैं और उस हंटर पर टूट पड़ते हैं। जब सू ये देख के हैरान होता है तो बीरू सुओ को बताता है हम शैडो सोल्जर्स की यही खासियत है, जब हम लोग मर जाते हैं तो हम अपने ऑरर की माना से फिर से जिंदा हो जाते हैं। तभी वो हंटर उन सभी शैडो हाउंड्स को मारकर सुओ से पूछता है कि आखिर वो कैसे शैडो मोनार्च की पावर इस्तेमाल कर पा रहा है। बीरू जवाब देता है ऐसा इसलिए क्योंकि ये बंदा शैडो मोनार्च का बेटा है। और जब Fang Monarch की ऑरा को पता चलता है कि उसके सामने उसके सबसे बड़े दुश्मन शैडो मोनार्च का बेटा है तो वह अपना बदला लेने के लिए तैयार हो जाता है। और आपको तो पता ही होगा कि जिनवू ने कैसे Fang Monarch को मारा था, तो अपनी इसी मौत का बदला वो जिनवू के बेटे सुओ से लेगा। सुओ भी लड़ाई के लिए तैयार था, चलो लेवल अप होने के बाद देखा जाए मैं रेड नेम को हरा पाता हूँ या नहीं। और ये कहने के बाद सुओ उन सभी गॉब्लिन्स के वेपन्स को उस हंटर के ऊपर फेंक रहा था, लेकिन सो देखता है वो हंटर उन सभी गॉब्लिन्स के वेपन्स को तोड़ते हुए उसकी तरफ आगे बढ़ रहा था। और जब वे उसके करीब आकर उसकी आखिरी बची स्वॉर्ड को भी तोड़ देता है तो सो के पास और कोई मौका नहीं बचता सिवाय उस हंटर के हमले को डॉज करने के। फिर सो अपने पास्ट में याद करता है जब उसने बीरू से पूछा था अगर अब उसकी सील टूट चुकी है तो उसकी पावर तो पहले जैसी हो जानी चाहिए जैसा वो अपने सपने में टावर पे चढ़ा था। बीरू बताता है नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, सो की पावर को पहले ही सील कर दिया गया था जब वह छोटा था। वैसे भी जिस टावर पे वह अपने सपने पर चढ़ा था वो सिर्फ एक टेस्ट था। वैसे भी ये टेस्ट ये देखने के लिए कराया गया था कि सुओ अपनी पावर्स को संभालने के लायक है कि नहीं, और अगर सुओ को अपनी पावर्स वैसी ही चाहिए जैसा उसने पहले हासिल करी थी तो इसके लिए उसको लेवल अप करना होगा। फिर आखिर में सुओ को बीरू की एक और बात याद आती है कि उसने बताया था कि शैडो सोल्जर्स की बॉडी असल में स्पिरिचुअल बॉडी होती है, इसलिए जब तक सुओ के पास माना रहेगी वो लोग बार बार जिंदा होते रहेंगे। सुओ उस हंटर यानी कि Fang Monarch के हमले से बचते हुए दो शैडो सोल्जर्स को समन करता है, I mean shadow extract करता है उनकी। और जब वे Fang Monarch सुओ पर अपना आखिरी हमला करने वाला था तभी वो दोनों शैडो हाउंड सुओ के हाथों के पास आते हैं। फिर Fang Monarch सुओ के ऊपर हमला कर देता है, लेकिन ये चीज देख के उसको हैरानी होती है कि सुओ ने उन दोनों शैडो हाउंड्स को गॉन्टलेट बना लिया है और उन दोनों गॉन्टलेट की वजह से वो Fang Monarch के हमले को ब्लॉक कर लेता है। फिर सिस्टम बताता है कि सुओ ने शैडो एक्सट्रैक्शन के लेवल को बढ़ा लिया है, जिसमें वह शैडो एक्सट्रैक्शन के साथ साथ उनकी शेप को भी बदल सकता है। और अब सु Fang Monarch के हमले को ब्लॉक करने के साथ साथ उस पर हमला भी कर सकता है। तभी सु रूरल अथॉरिटी का इस्तेमाल करके अपने पीछे वाले वेपन को Fang Monarch के सामने लाता है, लेकिन ये तो बस एक ट्रिक थी Fang Monarch का ध्यान भटकाने के लिए। सो एकदम से उसके पास आकर अपने पूरी ताकत से उसके पेट पर घूसा मारता है। सो का घूसा खाकर Fang Monarch काफी दूर जाके गिरा था, लेकिन वो काफी गुस्से में उसके साथ फिर से लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। सो सभी गॉब्लिन्स के वेपन को Fang Monarch के ऊपर भेजकर एक अच्छी ओपनिंग देखकर उसके राइट हैंड को काट देता है। तो दोस्तों यहाँ से वीडियो होती है एंड, और मैं जानता हूँ वीडियो काफी लेट है, लेकिन मैंने इससे पहले solo leveling पर वीडियो बनाई थी पर उस पर कुछ खास रिस्पॉन्स नहीं आए, तो इसलिए मैंने ये वीडियो थोड़ी छोटी बनाने का सोचा। और अगर ये वीडियो सक्सेस हो जाती है तो इस वीडियो का लाइक एम है 300 लाइक। अगर 300 लाइक्स कंप्लीट हो जाते हैं तो मैं अगली वीडियो में 5 चैप्टर्स को कवर करूंगा। तो अभी के लिए दोस्तों मैं चलता हूँ, अब मैं मिलूंगा आपको अगली वीडियो में। अभी के लिए सायोनारा।